Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे BRICS के बारे में, जिसमें छह नए देशों को शामिल किया जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में पेन पेपर भी रखिएगा और जो भी चीज़ यहाँ पे बताया जाएगा उसे नोट डाउन करते चलिएगा। तो BRICS एक तरह का ऑर्गेनाइजेशन है, अगर आप जानते होंगे पहले से तो अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो इस वीडियो के थ्रू आप जान जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग BRICS के बारे में बात कर लेते हैं कि ये BRICS है क्या, ठीक है। तो BRICS में जो बी होता है, बी स्टैंड फॉर ब्राजील होता है, आर स्टैंड फॉर रूस होता है, I stand for India होता है यानी कि Bharat, C stand for China and S stand for South Africa. तो इन सब देश को मिला के एक तरह का एक गठबंधन बनाया गया जिसको BRICS बोला जाता है। इसने जोहान्सबर्ग में अपने शिखर सम्मेलन के दौरान, वहाँ पे एक जोहान्सबर्ग में एक शिखर सम्मेलन हुआ, ठीक है, एक समिट हुआ, वहाँ पे बताया गया कि जो छह और भी एक्स्ट्रा अतिरिक्त देश हैं उनको इसमें जोड़ा जाएगा, ठीक है, उनको क्या किया जाएगा, इसमें जोड़ा जाएगा। देश की अगर हम बात करें तो ईरान हो गया, संयुक्त अरब इमारात हो गया, सऊदी अरब हो गया, अर्जेंटीना हो गया, मिस्र हो गया और इथियोपिया हो गया। तो इन सबको क्या किया जाएगा, उसमें शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है ताकि वो BRICS में आके जुड़े। BRICS में पहले से कितने कंट्री थे, तो वन टू थ्री फोर फाइव थे, ठीक है, फाइव कंट्री थे, ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। लेकिन अब ये छः और कंट्री को उसमें जब ऐड करेगा तो टोटल फाइव सिक्स इलेवन हो जाएगा, ठीक है। जनवरी में शुरू होने शुरू होने वाला यह विस्तार विकासशील दुनिया में BRICS के प्रतिनिधित्व को बढ़ाता है, यानी कि जो जनवरी में शुरू होगा इसमें तो क्या करेगा, दुनिया में जो भी BRICS के प्रतिनिधित्व है उसको बढ़ाएगा, ठीक है, उसको बढ़ाता है और सामूहिक आवाज़ के रूप में इसके प्रभाव को बढ़ाता है। तो इससे क्या होगा कि और भी ज़्यादा समूह में लोग बढ़ेंगे और इससे आवाज़ और ज़्यादा, आवाज़ का प्रभाव और ज़्यादा बढ़ेगा, यानी कि किसी भी चीज़ के लिए अगर ये खड़े होंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव साबित होगा। आइए और बात करते हैं आगे पॉइंट्स। तो दिया गया BRICS जो वर्तमान में दुनिया की लगभग 40 परसेंट आबादी और वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद के एक चौथाई से अधिक का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें दुनिया भर की तो इसमें 40 प्रतिशत आबादी और वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद के एक चौथाई से अधिक का ये क्या करता है, खुद प्रतिनिधित्व करता है। उसका लक्ष्य पश्चिमी प्रभुत्व को चुनौती देना और जी सेवन और विश्व बैंक यानी कि जिसको हम लोग वर्ल्ड बैंक के नाम से जानते हैं जैसे मंचों के प्रतिकार के रूप में खुद को स्थापित करना है, ठीक है। इस विस्तार में भू राजनीतिक निहितार्थ और समूह के भीतर भारत की भूमिका पर संभावित परिणाम होंगे। चलिए अब आगे कुछ इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। जैसे दिया गया है कि BRICS द्वारा छह अतिरिक्त देशों को गठबंधन में शामिल होने के लिए आमंत्रित करने का क्या महत्व है, ऐसा क्या है, इस क्या इंपॉर्टेंस है कि जो छः एक्स्ट्रा जो कंट्री है उनको इस गठबंधन में इस गठबंधन में शामिल किया जाएगा और उसके लिए आमंत्रित किया गया है। तो बात करें हम ईरान, संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, अर्जेंटीना, मिस्र और इथियोपिया, तो यही छः देश है जिसको ऐड किया जाएगा। इसे जल्दी से इस तरह से नंबर वाइज देके आप नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। ईरान हो गया, संयुक्त अरब अमीरात यूएई उसको बोलते हैं शॉर्ट में, ये हो गया। उसके बाद से अर्जेंटीना, मिस्र, इजिप्ट, इथियोपिया, इन सबको शामिल किया जाएगा, ठीक है। तो इनको शामिल करने के लिए BRICS का विस्तार विकासशील दुनिया के प्रतिनिधि के रूप में इसके प्रभाव और आवाज़ को मजबूत करता है, जो संभावित रूप से पश्चिमी प्रभुत्व वाले वैश्विक मंचों को चुनौती देगा। तो जो भी मतलब पश्चिमी प्रभुत्व वाले वैश्विक मंच है उसको एक तरह से चुनौती देगा जब इतने सारे कंट्री एक साथ एक ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्मेशन करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक दिया गया है, यह विस्तार सामूहिक जनसांख्यिकी और आर्थिक प्रतिनिधित्व को कैसे प्रभावित करेगा, यानी कि जो भी जनसांख्यिकीय है और आर्थिक प्रतिनिधित्व उसको कैसे ये इफेक्ट डालेगा, उस पर कैसे उसको प्रभावित करेगा अगर इस ये जो expansion किया जा रहा है उसके थ्रू। तो आइए जानते हैं। तो दिया गया नए सदस्यों के साथ जब जब नए सदस्य इसमें जुड़ जाएंगे छः नए कंट्री, तो BRICS में दुनिया की लगभग आधी आबादी शामिल होगी। तो BRICS में देखिए जो भी मतलब ज़्यादा पॉपुलेशन वाला अगर हम कंट्री की बात करें तो सारे BRICS में आ जाएंगे और इससे क्या होगा कि आधी से ज़्यादा आबादी इसमें शामिल हो जाएगा। और इनमें तीन प्रमुख तेल उत्पादक, तेल उत्पादक में कौन कौन आ जाएगा, तो सऊदी अरब आ जाएगा, संयुक्त अरब अमीरात आ जाएगा और ईरान आ जाएगा, जो कि सबसे ज़्यादा तेल उत्पादक कर कंट्री है। ये सारे इसमें शामिल हो जाएंगे। यह बढ़ा हुआ प्रतिनिधित्व एक दुर्जय वैश्विक इकाई के रूप में इसकी स्थिति को मजबूत करेगा। तो इसका जो भी स्थिति है फिलहाल उसको और ज़्यादा स्ट्रांग बना देगा जब ये सारे एक्स्ट्रा जो भी मतलब जिनको ऐड किया जाएगा छः कंट्री को। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे जो तीन प्रमुख तेल उत्पादक पूरे विश्व भर में सबसे ज़्यादा तेल इन्हीं जगहों से लिया जाता है, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात और ईरान से। तो जब ये एक साथ जुड़ जाएंगे तो समझ सकते हैं कि इनका इफेक्ट पूरे वर्ल्ड में कितना ज़्यादा हो जाएगा। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही। आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए वीडियो को चैनल को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।